हेलो स्टूडेंट्स तो यहाँ पे हमारे पास क्वेश्चन है। डिटर्मिनेंट हमें दिया हुआ है, इसमें यहाँ पे हमें अल्फ़ा की वैल्यू कैलकुलेट करनी है, ठीक है? तो सबसे पहले हम लोग एक डिटर्मिनेंट कैलकुलेट कर लेते हैं। तो डिटर्मिनेंट हमारे पास one plus alpha square, two plus alpha square और ये थ्री प्लस अल्फ़ा स्क्वायर, ठीक है? यहाँ पे one plus two alpha square, two plus two alpha square और ये three plus two alpha square, ठीक है। Similarly one plus three alpha square, two plus three alpha square और यहाँ पे three plus three alpha square, ठीक है। और ये डिटर्मिनेंट की वैल्यू किसके इक्वल है, minus time six forty eight alpha, ठीक है। इसमें हम लोग कुछ ऑपरेशंस लगाते हैं। तो पहला ऑपरेशन है आर थ्री में लगा रहे हैं हम लोग, ठीक है। तो अगर आर थ्री में ऑपरेशन लगाते हैं तो आर थ्री को हम लोग लिख रहे हैं R three minus R two, ठीक है। तो R three minus R two करेंगे तो यहाँ पे ये कितना दे देगा, ये दे देगा आपको टू अल्फा प्लस फाइव, ठीक है। ये कितना दे देगा, फोर अल्फा प्लस फाइव, और ये कितना दे देगा, सिक्स अल्फा प्लस फाइव, ठीक है। सिमिलरली are to में भी ऑपरेशन लगाते हैं, R two minus R one, तो R two minus R one करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, two alpha plus three, four alpha plus three और ये सिक्स अल्फा प्लस थ्री, ठीक है। इसके बाद हम लोग एक और ऑपरेशन लगा रहे हैं, इन दोनों को माइनस करते हैं। तो आर थ्री को अगर हम फिर से लिखें R three minus R two, ठीक है, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा टू, यहाँ पे भी टू, यहाँ पे भी टू, ठीक है। अगर हम टू कॉमन ले लें तो यहाँ पे वन आ जाएगा, यहाँ पे वन और यहाँ पे भी वन, ठीक है। अब हम लोग कॉलम ऑपरेशन लगाते हैं, तो सबसे पहले सी थ्री में लगाते हैं। सी थ्री को अगर हम C three minus C two करें, ठीक है, तो C three minus C two करोगे तो ये टर्म क्या हो जाएगा, जीरो। यहाँ पे कितना आ जाएगा, यहाँ पे मेरे पास टू अल्फा आ जाएगा, और यहाँ पे कितना आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा alpha into five alpha plus two, ठीक है। सिमिलरली एक और ऑपरेशन लगाते हैं, सी टू को C two minus C one, C two minus C one करेंगे तो यहाँ पे ये टर्म क्या हो जाएगा, जीरो, यहाँ पे क्या आ जाएगा टू अल्फा, ठीक है, और यहाँ पे क्या आ जाएगा alpha into three alpha plus two, ठीक है। अब इसके अबाउट हम इसको ओपन कर देते हैं, ठीक है। यहाँ से देखो ये टू से ये कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा थ्री टू फोर, ठीक है। इसके अबाउट अगर इसको हम ओपन करें तो यहाँ से हमें क्या मिल जाएगा, यहाँ से देखो इसके अबाउट अगर हम इसको ओपन कर देंगे तो यहाँ आ जाएगा हमारे पास टू अल्फा स्क्वायर।
ठीक है, ये इसके साथ मल्टीप्लाई होगा तो two alpha square into three alpha plus two minus two alpha square into five alpha plus two और ये equal to minus three two four alpha. ठीक है, यहाँ से देखो टू अल्फ़ा स्क्वायर कॉमन आ गया और यहाँ से टू कैंसिल हो जाएगा तो ये कितना दे देगा? Minus times into two alpha equal to minus three two four into alpha. ठीक है, यहाँ से अगर कैंसिल करेंगे तो ये कैंसिल हो जाएगा तो ये alpha cube minus eighty one alpha equal to zero. तो अल्फ़ा की वैल्यू क्या क्या पॉसिबल है? Zero, nine and minus nine. ठीक है, तो यहाँ पे हम कौन सा ऑप्शन मैच मार्क कर सकते हैं? आपका B and C option correct हो जाएगा। ठीक है।